नागपुर में सोमवार को सुबह से आसमान में बादल नजर आए। हालांकि बाद में बादल छटने से धूप खिली, लेकिन दोपहर साढ़े तीन बजे के बाद आसमान में बादलों की सघनता काफी बढ़ गई।
उसके बाद तेज हवाएं चलने लगी। लगभग पाँच से लेकर छह बजे के बीच शहर के कई हिस्सों में रुक रुक कर हल्की बारिश का दौर जारी रहा। बाद में बारिश थम गई। फिर से रात साढ़े नौ बजे के करीब शहर के कुछ इलाकों में बूंदाबांदी होने की खबर है। मौसम विभाग की मानो तो छह और सात मई को नागपुर सहित विदर्भ के कुछ जिलों में गरज चमक के साथ बारिश होगी। 48 घंटों तक आसमान में बादल छाने और हल्की बूंदाबांदी के भी आसार बन रहे हैं। दिन में मौसम का मिजाज बदलने के बावजूद नागपुर में अधिकतम तापमान दो दशमलव पाँच डिग्री की बढ़ोतरी के साथ उनतीस दशमलव पाँच डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। वहीं रात का तापमान भी शून्य दशमलव नौ डिग्री चढ़कर तेईस दशमलव आठ डिग्री सेल्सियस पर जा पहुंचा। हालांकि दिन और रात का तापमान सामान्य से तीन डिग्री कम होने की वजह से ही गर्मी का ज्यादा असर नहीं दिख रहा है। नागपुर में सुबह साढ़े आठ बजे आर्द्रता इक्यावन फीसदी थी, लेकिन शाम साढ़े पाँच बजे यह बढ़कर छियासठ फीसदी पर जा पहुंची। पिछले 24 घंटे में विदर्भ के बुल्ढाना में सर्वाधिक 30 मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई, जबकि अमरावती में एक दशमलव चार, वाशिम में दो मिलीमीटर बारिश दर्ज की गई। चंद्रपुर में भी बारिश की खबर है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ अभिषेक पानसे, BCN news nagpur.